Hello guys, welcome to AVVS classes powered by Sharma ji education. So AVVS classes physics lecture में हम यहाँ पे इलेक्ट्रिक ELECTROSTATICS को कवर करने वाले हैं, जो कि चैप्टर नंबर एक है class-12th physics का। इसको हम स्टार्ट करेंगे, आज से ये सीरीज़ पूरी स्टार्ट हो रही है। और यहाँ पे हम uh, हर एक लेक्चर में जैसे इलेक्ट्रोस्टैटिक को हम फोर पार्ट में डिवाइड करके देखेंगे, ऐसे ही हर एक टॉपिक को पार्ट वाइज हम कवर करेंगे, ताकि हर एक वीडियो में एक टॉपिक जो है वो आपका कवर हो जाए। ओके, तो स्टार्ट करते हैं। उससे पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर लीजिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। सबसे पहले यहाँ पे बात करेंगे, यहाँ पे लिखा हुआ है इलेक्ट्रोस्टैटिक। स्टैटिक का मतलब होता है स्थिर या फिर जो मोशन में ना हो, जो गतिमान ना हो, जो गतिमान ना हो उसको हम क्या कहते हैं, स्टैटिक कहते हैं। जो मोशन में ना हो बेसिकली उसको हम क्या कहते हैं, स्टैटिक कहते हैं। अब यहाँ पे जो इलेक्ट्रो वर्ड है, ये इलेक्ट्रो जो है वो charge के लिए यूज होता है। charge यानी कि आवेश। तो आवेश के लिए हम जनरली किसका यूज करते हैं, इलेक्ट्रो वर्ड का यूज करते हैं। तो अगर कहीं पे इलेक्ट्रोस्टैटिक लिखा हुआ है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक लिखा हुआ है, जहां पे भी इलेक्ट्रो वर्ड होगा वहां पे हम किसका यूज करेंगे, वहां पे charge का यूज करेंगे। तो बेसिकली आप ये समझ जाएंगे कि अगर इलेक्ट्रो वर्ड आ रहा है तो वहां पे कहीं ना कहीं charge जो है वो लिंक है। तो ये पूरा का पूरा जो इलेक्ट्रोस्टैटिक है, जिसमें हम charge पर ही पूरी की पूरी बात करने वाले हैं। charge स्टैटिक होगा यानी कि स्थिर होगा तो वो इलेक्ट्रोस्टैटिक पूरा पार्ट कवर करेगा। अगर charge मोशन में है तो वो इलेक्ट्रोडायनेमिक हो जाएगा या इलेक्ट्रोमैग्नेटिक हो जाएगा। ठीक है, तो डिपेंड कर रही है पूरी की पूरी ब्रांच charge पर। अब charge होता क्या है, charge को अगर हमें समझना है तो इससे इसके लिए हमें जो बहुत सारी थ्योरीज हैं charge को लेकर, बेंजामिन फ्रैंकलिन ने क्या कहा था, या उससे पहले जो अंबर एक धातु थी उसको रगड़ के जो एक बेसिक प्रॉपर्टी देखी गई थी वो क्या थी, वो हम सब समझेंगे। उससे पहले हम बात कर लेते हैं ये इलेक्ट्रोस्टैटिक जो है इसको हमने चार पार्ट में डिवाइड किया है यहाँ पर। तो पहला जिसमें हम ELECTROSTATIC Force को कवर करेंगे, जिसमें हम ELECTROSTATIC Force देखेंगे क्या होता है, दो charge अगर रखे हुए हैं तो उनके बीच फोर्स क्या क्या लगेगा, कौन सा फोर्स अप्लाई होगा। सेकंड जो हम देखेंगे वो देखेंगे इलेक्ट्रोस्टैटिक या इलेक्ट्रिक फील्ड। सेकंड में हम इलेक्ट्रिक फील्ड को कवर करेंगे। थर्ड में हम इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल देखेंगे। इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल क्या होता है, उसकी डेफिनेशन, उसके साथ साथ उसकी क्या क्या प्रॉपर्टीज है, और साथ ही साथ इसमें एक इंपॉर्टेंट जो थ्योरम है जिसको हम बोलते हैं गॉस थ्योरम, तो वो भी हम यहाँ पे कवर करेंगे थर्ड इलेक्ट्रोस्टैटिक के थर्ड पार्ट में। फोर्थ पार्ट में हम देखेंगे यहाँ पे जो कैपेसिटेंस है, तो कैपेसिटेंस किस तरीके से वर्क करता है किसी भी इलेक्ट्रॉनिक सर्किट में, उसकी क्या क्या प्रॉपर्टीज़ है, सीरीज़ में जब हम उसको कनेक्ट करेंगे या फिर हम पैरेलली कनेक्ट करेंगे उसको सर्किट में, तो वो किस तरीके से प्रॉपर्टी शो करेगा, वो हम यहाँ पे वन बाई वन देखेंगे। तो ELECTROSTATIC को हमने चार पार्ट में डिवाइड करके देखा है। फर्स्ट में हम ELECTROSTATIC Force, सेकंड में इलेक्ट्रिक फील्ड, थर्ड में पोटेंशियल या फिर गॉस थ्योरम जो है वो, और उसके साथ ही जो फोर्थ पार्ट होगा उसमें हम कैपेसिटेंस को कवर करेंगे। अब एक एक करके हम देख लेते हैं कि इसमें जब पहला पार्ट है जिसमें हम अभी ELECTROSTATIC Force की बात कर रहे थे, उसमें कौन कौन से टॉपिक्स रहने वाले हैं। तो फर्स्ट जो टॉपिक रहेगा यहाँ पे वो रहेगा फ्रिक्शनल electricity. फ्रिक्शनल electricity क्या होता है, जैसे मैंने अभी स्टार्टिंग में बात करी थी, अंबर नाम की धातु को जब रगड़ के देखा गया था तो वहां से हमें ये पता चला कि यार वो क्या कर रहा है, अट्रैक्शन या फिर रिपल्सन एक प्रॉपर्टी शो कर रहा है। ऐसे ही अगर कांच की छड़ को किसी रेशम के कपड़े से रगड़ के देखेंगे, अगर हम प्लास्टिक को अपने बालों से रगड़ के देखेंगे, तो ये एक जनरल प्रॉपर्टी शो करता है, या तो वो अट्रैक्ट करेगा किसी भी एक इंसुलेटेड मटेरियल को या फिर वो रिपेल करेगा। तो ये प्रॉपर्टी वो शो कर रहा था, जिस वजह से हमने देखा कि यार कोई तो एक ऐसा पार्टिकल है जो कि ट्रांसफर हो रहा है एक बॉडी से दूसरी बॉडी में। तो वही प्रॉपर्टी जो निकल के आई वो कहाँ से निकल के आई, ये फ्रिक्शनल electricity, इसको हम सबसे पहले समझेंगे। उसके बाद property of electric charge, electric charge की क्या क्या प्रॉपर्टीज हैं, कूलम्ब्स लॉ, उसके बाद कूलम्ब्स लॉ की जो वेक्टर फॉर्म में जो हम कूलम्ब्स लॉ को लिखते हैं किस तरीके से रिप्रेजेंट करेंगे, यूनिट क्या है charge की, उसके बाद रिलेटिव परमिटिविटी और डाइइलेक्ट्रिक कॉन्सेप्ट को हम पूरा समझेंगे, डाइइलेक्ट्रिक कांस्टेंट क्या होता है। उसके बाद Continuous charge distribution, जिसको हमने तीन पार्ट में डिवाइड करके देखते हैं हम, linear charge density, surface charge density और वॉल्यूम charge डेंसिटी। तो इसको हम यहाँ तक इस लेक्चर में, पहले वाले लेक्चर में समझेंगे। सेकंड जो पार्ट है ELECTROSTATIC का, जिसमें हम इलेक्ट्रिक फील्ड को कवर करेंगे, वहां पे हम इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होता है ये समझेंगे। उसके साथ ही electric field intensity and electric field strength, ये दोनों अलग अलग हैं या फिर एक ही है, तो ये ये हम उसी लेक्चर में समझेंगे। उसके बाद electric field intensity due to a point charge, अगर एक कोई भी charge रखा हुआ है उसकी वजह से उसके आसपास जो इलेक्ट्रिक फील्ड है वो कितना होता है, इसका पूरा डेरिवेशन हम नेक्स्ट लेक्चर जो होगा सेकंड पार्ट ELECTROSTATIC का उसमें देखेंगे। उसके साथ ही सुपर पोजिशन प्रिंसिपल है, इलेक्ट्रिक लाइन ऑफ फोर्स है। अब इसमें भी इलेक्ट्रिक लाइन ऑफ फोर्स जो है वो due to point charge, due to dipole, due to equal and like charges and due to uniform field. तो इनकी वजह से जो इलेक्ट्रिक लाइन ऑफ फोर्स होगा या विद्युत बल रेखाएं जो होंगी वो कैसी दिखाई देंगी, ये सब हम नेक्स्ट लेक्चर में कवर करेंगे। उसके साथ ही properties of electric line of force, electric line of force की कम से कम पाँच और छः प्रॉपर्टी हैं, वो हम वन बाई वन समझेंगे, एक एक प्रॉपर्टीज को बारीकी से समझेंगे, उससे बेस्ड क्वेश्चन आ जाता है एक दो नंबर में। इसी के साथ में इलेक्ट्रिक डाइपोल क्या होता है, उसकी क्या क्या प्रॉपर्टीज हैं, electric field intensity due to electric dipole, अगर कोई इलेक्ट्रिक डाइपोल रखा हुआ है तो उससे किसी भी पॉइंट पर उसके उससे आ, आ, उसी एक्सिस पर और या फिर निरक्षीय स्थिति पर अगर हमें इलेक्ट्रिक फील्ड निकालना है तो हम कैसे निकालेंगे। Torque on the electric dipole, electric dipole अगर रखा हुआ है किसी इलेक्ट्रिक फील्ड में तो वो क्या करेगा, रोटेट करेगा, तो उस पर टॉर्क कितना हुआ, वो टॉर्क हमें निकालना है, तो उसका पूरा डेरिवेशन हम यहाँ पे देखेंगे। इसी के साथ में work, work done on electric dipole, अगर इलेक्ट्रिक डाइपोल रखा हुआ है वो रोटेट कर रहा है तो उस पर कितना वर्क हो रहा है, कितना कार्य हो रहा है, ये सब चीजें हम जो है वो इलेक्ट्रोस्टैटिक सेकेंड पार्ट में देखेंगे। इसके साथ ही जो थर्ड पार्ट होगा जहां पे हमें देखना है इलेक्ट्रिक लाइन इंटीग्रल जो है इलेक्ट्रिक फील्ड का वो क्या होता है। ओके, तो ये जो पार्ट है वो क्या है, पोटेंशियल और गॉस थ्योरम से रिलेटेड है। तो इसमें सबसे पहले हम लाइन इंटीग्रल इलेक्ट्रिक फील्ड का देखेंगे, उसके बाद potential and potential difference, then potential due to single point charge and potential due to group of charge and potential due to electric dipole. तो पोटेंशियल अभी तक हमने क्या देखा था, इलेक्ट्रिक फील्ड देखा था सेकंड पार्ट में। अब थर्ड पार्ट में हम क्या देखेंगे, पोटेंशियल देखेंगे इलेक्ट्रिक डाइपोल की वजह से। उसके साथ ही पोटेंशियल जो है वो इक्वी पोटेंशियल सरफेस क्या होती है, उसकी क्या क्या प्रॉपर्टीज हैं, ये सब हम इसके थर्ड पार्ट में देखेंगे। Electrostatic potential energy, area vector क्या होता है या solid angles, electric flux, Gauss theorem आएगी, उसके बाद Coulomb's law from the Gauss theorem and उसके कुछ एप्लीकेशंस हैं, फाइव एप्लीकेशंस हैं जिसको हमें एक एक करके पूरा डेरिवेशन उसका समझना है, ठीक है। And electric field intensity due to line charge, plate sheet and charge and spherical shell. Okay, तो ये जो प्रॉपर्टीज हैं ये बेसिकली अगर हम इसकी एप्लीकेशंस को समझ लेते हैं तो हमारा जो है इलेक्ट्रोस्टैटिक पार्ट पूरा का पूरा कवर हो जाता है, जहां से हमारे जो क्वेश्चंस हैं, बेसिक क्वेश्चंस जो बनते हैं, जो कि आपके entrance exam में भी आते हैं या फिर आपके आप अगर board का एग्जाम देने जा रहे हैं तो board एग्जाम में भी काफ़ी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। लॉन्ग क्वेश्चन यहाँ से आता है एप्लीकेशंस ऑफ गॉस थ्योरम से। तो यहाँ से हम एक ठोस क्वेश्चन जो कि आपके एग्जाम में पूछा जाएगा वो हम यहाँ पे कवर करेंगे। इसके बाद लास्ट जो इलेक्ट्रोस्टैटिक का पार्ट है जिसमें हम कवर करेंगे बिहेवियर ऑफ कंडक्टर्स, कंडक्टर्स का बिहेवियर कैसा होता है इलेक्ट्रोस्टैटिक फील्ड में। इसके साथ ही इलेक्ट्रिकल कैपेसिटेंस क्या होता है, principle of capacitance, capacitance of parallel plate capacitor, ऐसी सीरीज और पैरेलल कॉम्बिनेशन कैपेसिटेंस का क्या होगा, एनर्जी स्टोर्ड, कितनी एनर्जी स्टोर हो जाएगी कैपेसिटर में, या उसकी एनर्जी डेंसिटी क्या होगी। एनर्जी डेंसिटी का मतलब होता है पर यूनिट वॉल्यूम में कितनी एनर्जी स्टोर हुई है, वो उसकी एनर्जी डेंसिटी होती है। इसी के साथ में energy stored in series and parallel combination of capacitance. उसके साथ ही हम यहाँ पे देखेंगे कि पोलर और नॉन पोलर जो मॉलिक्यूल्स होते हैं वो क्या होते हैं, polar and non polar. Polar और नॉन पोलर मतलब जिसमें जो charge है वो दोनों चार्जेस, जैसे हमने डाइपोल देखा था, तो पोलर का मतलब होता है पॉजिटिव एंड नेगेटिव, दोनों पोल हैं। नॉन पोलर मतलब जिसमें ब्रेक नहीं होता पॉजिटिव नेगेटिव में, तो वो नॉन पोलर मॉलिक्यूल होंगे। डाइइलेक्ट्रिक, डाइइलेक्ट्रिक का पोलराइजेशन हम यहाँ पे देखेंगे, and polarising vector and dielectric strength, उसके साथ ही parallel plate capacitor with dielectric slab and Van de Graaff generator, जो कि सिलेबस से इसमें से बहुत सारी, बहुत सारी चीज़ें हट चुकी है, लेकिन हम इनको वन बाई वन कवर कर देंगे। ओके, बीच में एक टॉपिक छूट गया, loss of energy on, uh, sharing charge between two capacitor. तो दो कैपेसिटर के बीच में जब charge का शेयर होता है या डिस्ट्रीब्यूशन होता है तो उसमें कितनी एनर्जी का लॉस होता है, तो ये भी पूरा डेरिवेशन हम देखने वाले हैं। तो आते हैं अपने मेन टॉपिक पे जो कि है यहाँ पे। तो ये अभी इस लेक्चर में हम कवर करने जा रहे हैं। पहला होगा यहाँ पे फ्रिक्शनल electricity, इस टॉपिक को हम समझेंगे ELECTROSTATICS Force के अंदर। तो स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर, और सबसे पहले जो हम बात करेंगे वो करेंगे यहाँ पे charge की। तो फ्रिक्शनल electricity को समझने से पहले हम charge को समझते हैं। तो charge ऐसा पार्टिकल है जो कि एक बॉडी से दूसरी बॉडी में जब ट्रांसफर होता है तो कुछ बेसिक प्रॉपर्टीज शो करता है, या तो बॉडी को अट्रैक्ट करेगा या फिर बॉडी को रिपेल करेगा। तो वो एक ऐसा पार्टिकल जो कि किसी एक बॉडी से दूसरी बॉडी में ट्रांसफर होता है या दूसरी बॉडी में एंटर करता है तो उसकी प्रॉपर्टी में चेंज करता है, वो क्या पार्टिकल क्या है, charge है। अब फ्रिक्शनल electricity की बात करें तो frictional electricity is the electricity produced by the rubbing two suitable bodies. अगर दो बॉडीज को हम आपस में रब करें तो क्या होता है, उससे पार्टिकल का ट्रांसफर होता है एक बॉडी से दूसरी बॉडी में, और जब पार्टिकल यानी कि charge एक बॉडी से दूसरी बॉडी में ट्रांसफर होगा तो बॉडी जो है वो बेसिक प्रॉपर्टीज शो करने लगेंगी। अब जैसे यहाँ पे हमने पहला एग्जांपल लिया है, यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे, जैसे हमने एक लिया है यहाँ पे सिल्क क्लॉथ एंड दूसरा हमने लिया है ग्लास। दोनों को अगर आपस में रब किया जाता है तो ग्लास जो है उस पर, ग्लास रॉड पर क्या आ गया, पॉजिटिव charge आ गया। ग्लास रॉड पर पॉजिटिव charge आने का मतलब ये है कि अगर इस पर पॉजिटिव आया है तो दूसरी बॉडी पर क्या आएगा, दूसरी वाली जो बॉडी हमने जिससे रब किया है उस पर क्या आ गया, नेगेटिव charge आ गया। तो सिल्क पर, सिल्क पर आ जाएगा नेगेटिव charge और ग्लास पर कौन सा charge आ गया, पॉजिटिव charge आ गया। अगर दो अपोजिट charge हैं तो वो दोनों एक दूसरे को क्या करने लगेंगे, फिर अट्रैक्ट करने लगेंगे। सेम ऐसे ही यहाँ पे इबोनाइट हमने लिया है और इबोनाइट को हमने जो है वो फ्लैनल से इसको अगर हमने रब किया, इबोनाइट की कोई रॉड है उसको अगर हमने फ्लैनल से रब किया है तो इबोनाइट की जो रॉड है उस पर आ गया नेगेटिव charge और इस फ्लैनल क्लॉथ पर क्या कौन सा charge आ गया, पॉजिटिव charge आ गया। तो पॉजिटिव और नेगेटिव केवल electron के लैक और electron रिच को शो करते हैं, ये हम आगे अभी देखेंगे।
तो electrons in glass are loosely bound, जिसकी वजह से क्या हुआ, electron जो थे वो ट्रांसफर हो गए किसमें, जो सिल्क क्लॉथ था उसमें ट्रांसफर हो गए, क्योंकि जो ग्लास में electron थे वो क्या थे, लूजली बाउंड थे, यानी कि बहुत ही कमजोर एक बंध से जुड़े हुए थे, जिसकी वजह से सिल्क में वो क्या हो गए, ट्रांसफर हो गए। अब ग्लास में electron की कमी हो गई, उस पर क्या आ गया, पॉजिटिव charge आ गया। सिल्क पर electron पहुँच गए, इसका मतलब उस पर क्या आ गया, नेगेटिव charge आ गया। तो रिजल्ट क्या निकला, glass becomes positively charge and silk become negatively charge. इसी तरीके से electron पर, आ, फर में जो electron थे, इबोनाइट का जो हमने रॉड ली थी, इसमें जो electron थे वो लूजली बॉन्ड थे, जिसकी वजह से, आ, जो फ्नेल था उसमें electron लूजली बॉन्ड थे, जिसकी वजह से वो ट्रांसफर हो गए किसमें, इबोनाइट रॉड में। तो हमने यहाँ पर रिजल्ट क्या देखा कि जो इबोनाइट रॉड थी वो नेगेटिवली charge हो गई और जो फर था वो पॉजिटिवली charge हो गया। तो इसको बोलते हैं फ्रिक्शनल electricity, जिसकी वजह से अगर हम, अ, दो बॉडीज को रब करते हैं तो charge का ट्रांसफर होता है, तो इसको हम फ्रिक्शनल electricity बोलते हैं। It is very important to note that electrification of the body, whether positive or negative, is due to transfer of electron from one body to another. एक बॉडी से दूसरी बॉडी में जब electron का ट्रांसफर होगा तभी क्या होगा, charge जो है वो पॉजिटिव या नेगेटिव हो सकता है। electron का ट्रांसफर नहीं होगा तो बॉडी न्यूट्रल रहेगी, अगर electron का ट्रांसफर हो रहा है तभी बॉडी पॉजिटिव या फिर नेगेटिव हो सकती है। इसका मतलब ये है जो मैंने अभी बताया था, electron rich, electron rich negative charge, electron lack positive charge. Okay, तो इसको हम बेसिक electron थ्योरी कहते हैं। अब electron थ्योरी यही बताती है कि अगर किसी बॉडी में electron ज़्यादा है तो वो नेगेटिवली charge बॉडी होगी, अगर किसी बॉडी में electron कम है तो वो पॉजिटिवली charge बॉडी होगी। तो ये यहाँ से नोट कर सकते हैं, ग्लास को सिल्क के साथ, ग्लास को हमने सिल्क के साथ में रब किया, पॉजिटिव नेगेटिव। वुल या फिर फनल को हमने किसके साथ में रब किया था, अंबर, एवोनाइट, रबर या प्लास्टिक किसी के भी साथ रब करेंगे तो इस पर नेगेटिव charge आएगा और इस पर पॉजिटिव charge आएगा। इबोनाइट जो रॉड थी हमने इसको अगर पॉलीथीन के साथ रब किया तो पॉलीथीन पर नेगेटिव charge आएगा और इबोनाइट पर पॉजिटिव charge आएगा। या फिर ड्राई हेयर को हम कॉम के साथ में रब करते हैं, प्लास्टिक के साथ में रब करते हैं तो उस पर नेगेटिव charge आ जाएगा, जबकि जो ड्राई हेयर है उस पर पॉजिटिव charge आ जाएगा। तो ये आप नोट कर सकते हैं। प्रॉपर्टीज की बात अगर हम करें charge की, तो charge की प्रॉपर्टीज क्या है, there Exist only two types of charges, namely positive और नेगेटिव। जैसा अभी हमने देखा था कि या तो पॉजिटिव charge होगा या फिर नेगेटिव charge होगा। इसके अलावा कोई तीसरा न्यूट्रल, न्यूट्रल कोई charge नहीं है। न्यूट्रल का मतलब ये हो गया कि ना तो उस पर पॉजिटिव है ना तो नेगेटिव है, जितने पॉजिटिव है उतने ही नेगेटिव है, तो ये इक्वल charge है। ओके, इक्वल charge मतलब जितने पॉजिटिव उतने ही नेगेटिव, तो मिलकर के न्यूट्रल हो गए वो। तो या तो पॉजिटिव charge होते हैं या तो नेगेटिव charge होते हैं, इसके अलावा तीसरा कोई charge होता नहीं है। ठीक है, तो there are two types of charge, positive and negative. Like charges repel and unlike charges attract each other. एक दूसरे को अट्रैक्ट करेंगे, लाइक चार्जेस जो होंगे वो क्या करेंगे, रिपेल करेंगे, और अनलाइक चार्जेस एक दूसरे को अट्रैक्ट करेंगे। जैसा हमने देखा था नेगेटिव और पॉजिटिव charge अगर हैं तो एक दूसरे को अपनी तरफ खींचेंगे, ये इधर की तरफ खींचे, खींचेगा अपने को, ये वाला charge इसको इधर की तरफ खींचेगा, और ये पॉजिटिव charge इसको इधर की तरफ खींचेगा। तो अनलाइक चार्जेस एक दूसरे को अट्रैक्ट करते हैं, जबकि लाइक चार्जेस जो होंगे वो एक दूसरे को रिपेल करेंगे। charge की अगर हम बात करें तो ये एक स्केलर क्वांटिटी है, वेक्टर क्वांटिटी नहीं है। इसका मतलब ये है कि charge के लिए डायरेक्शन की जरूरत नहीं है। charge अगर हमने देख लिया, कह, कह दिया हमने कि टू कूलम का charge है, तो ये नहीं कहेंगे हम कि टू कूलम का charge नॉर्थ में है, साउथ में, ईस्ट में, वेस्ट में, उसके लिए डायरेक्शन की जरूरत नहीं है। टू कूलम का charge जो है वो अंडरस्टूड है कि वो किसी भी डायरेक्शन में होगा, टू कूलम का ही रहेगा। ठीक है, तो charge is additive nature, charge is additive होता है, मतलब इसको अगर हम, हमारे पास टू कंडक्टर है, एक पर टू माइक्रोकुलम का charge है, एक पर माइनस टू माइक्रोकुलम का charge है, दोनों को अगर हमने आपस में टच कराया तो two minus two, two minus two कितना हो गया, जीरो हो गया। तो ये एडिटिव नेचर के होते हैं, यानी कि इनको आपस में जोड़ा जा सकता है। तो जो भी नेचर होगा उसके साइन के साथ में हम उसको ऐड करते हैं। जैसे एग्जाम्पल देख सकते हैं यहाँ पे टू है, फाइव माइक्रोकुलम का charge है, plus five and minus three microcoulomb का charge है, तो पांच और दो सात, सात में से तीन गया, कितना बचा, चार, तो फोर माइक्रोकुलम, फोर कूलम का charge यहाँ पे बचा है। इसी तरीके से charge जो है वो क्वांटाइज्ड होता है। क्वांटाइज्ड का मतलब होता है कि वो अकेला होता है, ये नहीं है कि क्वांटाइज मतलब यहाँ पे अगर हम देखें एग्जाम्पल के तौर पर तो electric charge exist in discrete packet rather than the continuous amount. एक कंटिन्यूअस अमाउंट की जगह एक डिस्क्रीट पैकेट में ये होते हैं। जैसे अगर हम देखें किसी बॉडी पर जो charge होगा वो electron का एन मल्टीपल होगा, एन मल्टीपल मतलब इंटीजर मल्टीपल होगा। तो it can be expressed in integral multiple fundamental electronic charge. Fundamental electronic charge क्या होता है, E is equal to one point six into ten to the power minus nineteen coulomb. Okay, तो ये electron पर charge होता है, क्योंकि electron नेगेटिव नेचर का होता है तो हम इसमें नेगेटिव लगा सकते हैं। तो इसी का एक मल्टीपल होता है, किसी भी बॉडी पर जो charge होगा वो electron पर जितना charge होता है उसके मैग्नीट्यूड के एन मल्टीपल होता है, जहां पर एन क्या होंगे, इंटीजर्स होंगे, one two three four five. कभी ऐसा नहीं होगा कि एक बॉडी पर जो charge है वो दूसरी बॉडी का हाफ हो जाए, दूसरी बॉडी का, एक बॉडी पर जो charge होगा वो electron का डेढ़ गुना हो जाए या साढ़े चार गुना हो जाए, फोर पॉइंट फाइव टाइम्स, तो ऐसा नहीं होगा। वो क्या होगा, फोर टाइम्स होगा या फिर फाइव टाइम्स होगा, टू टाइम्स होगा या फिर थ्री टाइम्स होगा। टू पॉइंट फाइव, वन पॉइंट फाइव इस इतना इसमें नहीं हो सकता कभी भी, तो वो इंटीजर्स नहीं होते। तो quantization of, principle of quantization of charge क्या कहता है कि uh, किसी भी बॉडी पर जो charge होता है वो electron पर charge के मैग्नीट्यूड का इंटीग्रल मल्टीपल, मल्टीपल होता है, यानी कि Q is equal to N E बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको आप नोट कर लेंगे। इसी के साथ में charge जो होता है वो क्या रहता है, कंजर्व रहता है। कंजर्व का मतलब ये हो गया कि, तो एग्जाम्पल के तौर पर मैं यहाँ पे बता देता हूँ, when a glass rod is rubbed with silk, अगर किसी एक ग्लास रॉड को सिल्क के साथ में हमने रब किया तो सिल्क पर, सिल्क पर कौन सा charge आता है, नेगेटिव charge आता है। ग्लास रॉड पर कौन सा charge आएगा, पॉजिटिव charge आएगा, उतने ही अमाउंट में। जितना अमाउंट में नेगेटिव charge सिल्क पर आएगा उतनी ही अमाउंट में पॉजिटिव charge किस पर आएगा, ग्लास रॉड पर आएगा। क्योंकि charge जो होता है वो क्या होता है, कंजर्व रहता है। वो क्या होगा, वो चेंज नहीं होगा कि यहाँ से अगर ट्रांसफर हुआ तो दूसरे में अलग हो गया। तो नेट जो charge है वो क्या रहेगा, वो सेम रहेगा, मतलब वो फिक्स रहेगा कि अगर टू माइक्रोकुलम का charge था या फोर माइक्रोकुलम का charge था तो वो फिक्स रहेगा, अभी भी टू माइक्रोकुलम या फोर माइक्रोकुलम ही charge होगा टोटल। ओके, तो charge क्या रहता है, कंजर्व रहता है और इनवेरिएंट है, जो मैं पहले बता रहा था। charge क्या है, इनवेरिएंट है कि charge को आप अर्थ पर देखें, अगर अर्थ पर charge फोर कूलम का है तो मून पर अगर होगा वही charge तो उसका जो मैग्नीट्यूड है वो चेंज होने वाला नहीं है। charge अगर अर्थ पर इतना है तो मून पर भी उतना ही charge होगा, जिससे फ्रेम ऑफ रेफरेंस पे उस पर कोई फर्क पड़ता नहीं है। फ्रेम ऑफ रेफरेंस मतलब यहाँ हो या फिर किसी और प्लेनेट पर हो, कोई फर्क उस पर नहीं पड़ेगा। तो charge is a invariant. Charge क्या होता है, एक इनवेरिएंट होता है, जिससे उस पर फ्रेम ऑफ रेफरेंस पे कोई फर्क नहीं पड़ता है। अब बात करते हैं कूलम्ब्स लॉ की। तो व्हाट इज कूलम्ब्स लॉ या फिर force between two point charges, दो पॉइंट चार्जेस के बीच में फोर्स, वही क्या होता है, कूलम्ब्स लॉ कहलाता है। तो इसको हम समझ लेते हैं सबसे पहले। तो कूलम्ब्स लॉ, इससे पहले आपने क्लास इलेवेंथ में ग्रेविटेशन फोर्स पढ़ा होगा, ग्रेविटेशनल फोर्स पढ़ा होगा। तो ग्रेविटेशनल फोर्स को अगर हम कूलम्ब्स लॉ से या फिर ELECTROSTATICS Force से कंपेयर करें तो लगभग लगभग सेम है। जैसे अगर हम बात करें कूलम्ब्स लॉ की, तो कूलम्ब ने अपने स्टडी में, अपने एक्सपेरिमेंट से ये प्रूव किया या ये देखा कि अगर दो पॉइंट चार्जेस हैं तो सपोज आर दूरी पर वो रखे हुए हैं, तो आर डिस्टेंस अगर यहाँ पे है Q1 and Q2 के बीच की, तो according to the Coulomb's law उन्होंने कहा कि जो force between the two charges है वो क्या होगा, उन दोनों चार्जेस के प्रोडक्ट के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल एंड जो उनके बीच की डिस्टेंस है उसके स्क्वायर के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होगा। तो according to the Coulomb's law electrostatic force of interaction, interaction means attraction या repulsion between two point electric charge is directly proportional to the product of the charges and inversely proportional to the square of the distance between the between them act along the line joining the two charges. तो दो चार्जेस के बीच की जो डिस्टेंस है उसके स्क्वायर के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है, इसीलिए इसको बोलते हैं इनवर्स स्क्वायर लॉ। क्या बोलते हैं? इनवर्स स्क्वायर लॉ। ओके, तो इसको बोला जाता है इनवर्स स्क्वायर लॉ। तो आप इसको देख सकते हैं, ये जो लिखा हुआ है मैंने इसको आप देख लीजिएगा। इनवर्स स्क्वायर लॉ इसको क्यों बोला जाता है? इसीलिए बोला जाता है क्योंकि यहाँ पे ये जो है दो चार्जेस के बीच की डिस्टेंस जितनी है उसके स्क्वायर के इनवर्सली प्रोपोर्शनल है, जिस वजह से इसको इनवर्स स्क्वायर लॉ भी बोलते हैं। ऐसे ही ग्रेविटेशनल जो फोर्स है उसको भी इनवर्स स्क्वायर लॉ बोलते हैं बिकॉज ऑफ दिस रीजन, इस रीजन की वजह से। ओके, तो यहाँ पे हमने क्या लिखा, यहाँ पे हमने देखा कि फोर्स जो है वो चार्जेस के प्रोडक्ट के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है और जो डिस्टेंस है उसके स्क्वायर के इनवर्सली प्रोपोर्शनल है। तो यहाँ पर हम जब इसको कंबाइन करेंगे तो इसका मतलब हो गया F is proportional to Q one Q two upon R square and F is equal to K Q one Q two upon R square. जब प्रोपोर्शनल का साइन हटता है तो एक कांस्टेंट आता है, ध्यान रखिएगा। तो इस कांस्टेंट को हम यहाँ पे प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट कहते हैं, या फिर हम इसको बोलते हैं ELECTROSTATIC Force constant. Proportionality constant है ये क्योंकि प्रोपोर्शनल का साइन हटाया है और ये के की वैल्यू यहाँ पे हमने अप्लाई करी है। तो इसको प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट के साथ साथ में क्या बोलेंगे, ELECTROSTATIC Force कांस्टेंट भी बोलेंगे, या फिर हम इसको कूलम्ब कांस्टेंट भी बोल देते हैं। अब इसकी वैल्यू जो होती है वो फिक्स होती है फॉर वैक्यूम। तो अगर हम वैक्यूम के लिए बात करें या वैक्यूम में दो चार्जेस रखे हुए हैं या फिर एयर में भी रखे हुए हैं, तो एयर और वैक्यूम का जो सेंस है वो लगभग एक ही ले लिया जाता है। ये जो होता है one upon four pi epsilon naught के इक्वल होता है, जहां पर एप्सिलॉन नॉट जो है वो परमिटिविटी होती है, ठीक है, किसकी, वैक्यूम की। तो यहाँ पे eight point eight five into ten to the power minus twelve, यहाँ पे लिख देंगे एप्सिलॉन नॉट की जो वैल्यू होगी वो क्या होगी, eight point eight five into ten to the power minus twelve. ये इसकी परमिटिविटी की वैल्यू होती है, तो ये आप नोट कर सकते हैं, ठीक है, one upon four pi epsilon naught. और अगर one upon four pi epsilon naught की वैल्यू आपको यहाँ पे अप्लाई करनी है तो ये होती है nine into ten to the power nine newton metre square पर कूलम्ब स्क्वायर। तो ये के की वैल्यू होती है, ये डायरेक्ट अप्लाई कर सकते हैं या फिर one upon four pi epsilon naught भी यूज कर सकते हैं और ये वैल्यू यहाँ पे लिख सकते हैं। ओके।
अगर मीडियम है कोई तो वहाँ पे हम एप्सिलॉन का यूज करेंगे, वहाँ पे एप्सिलॉन नॉट यूज नहीं करेंगे। मान लीजिए कि अगर आ, दो charge हैं और वो किसी और मीडियम में रखे हुए हैं, ग्लास में रखे हुए हैं या फिर वाटर में रखे हुए हैं या कोई और मीडियम है जिसमें वो दो चार्जेस रखे हुए हैं, तो उसके लिए हम एप्सिलॉन नॉट यूज नहीं करेंगे। वहाँ पे हम के की जगह क्या यूज करेंगे, one upon four pi epsilon. वहाँ पे one upon four pi epsilon जो है, एप्सिलॉन उस मीडियम की परमिटिविटी है। ओके, एप्सिलॉन नॉट क्या होती है, वैक्यूम की परमिटिविटी होती है। एप्सिलॉन क्या है, उस वैक्यूम, उस मीडियम की परमिटिविटी है, जहाँ पर ये जो एप्सिलॉन है वो किसके इक्वल होता है, तो एप्सिलॉन इज इक्वल होता है के एप्सिलॉन नॉट के। किसके इक्वल होता है, के एप्सिलॉन नॉट के इक्वल होता है। तो इस के एप्सिलॉन नॉट, एप्सिलॉन की जगह के एप्सिलॉन नॉट अगर हम यहाँ पे लिखेंगे, के क्या है यहाँ पे, डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट है, तो डाइलेक्ट्रिक कोएफिशिएंट के है। तो अगर हम ये यहाँ पे यूज करें तो क्या हो जाएगा, F is equal to one upon four pi epsilon naught की जगह हो जाएगा one upon four pi epsilon naught K। तो यहाँ लिख देते हैं one upon four pi epsilon naught K Q one Q two upon R square. तो ये वाला जो के है डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट, इसकी वैल्यू एयर एंड वैक्यूम के लिए वन होती है। जनरली हम एयर एंड वैक्यूम के लिए इसकी वैल्यू क्या ले लेते हैं, वन ले लेते हैं। तो आप ये नोट चेक कर सकते हैं। तो मीडियम में जो ये आ, हम फॉर्मूला यूज करेंगे वो यूज करेंगे one upon four pi epsilon naught K Q one Q two upon R square. Epsilon naught की वैल्यू मैंने आपको बताई थी eight point eight five into ten to the power minus twelve coulomb square per newton metre square, and one upon four pi epsilon naught की वैल्यू मैंने आपको बताई थी nine into ten to the power nine newton metre square per coulomb square. Okay, तो ये वैल्यूज आप यहाँ से नोट कर सकते हैं, right. Next, continuous charge distribution. नाम से पता चल रहा होगा कंटिन्यूअस यानी कि लगातार, charge आवेश, डिस्ट्रीब्यूशन वितरण। तो सतत इसको हम बोलते हैं हिंदी में बेसिकली, तो सतत आवेश घनत्व वितरण या फिर Continuous charge distribution, इसको हम समझेंगे। क्या होता है कंटिन्यूटी। कंटिन्यूटी का मतलब होता है लगातार, मतलब अगर आप देखो कि आ, मैं जहां तक नज़र दौड़ा रहा हूँ वहां पे एक ही जैसा अगर मुझे दिख रहा है तो वो मेरे लिए कंटिन्यूअस है। जहां तक मैं नज़र दौड़ा रहा हूँ वहां पर मेरे लिए अगर एक ही जैसा है, रेगुलर है, तो वो क्या है, मेरे लिए कंटिन्यूअस है। तो ऐसे ही क्या होता है कि अगर charge का डिस्ट्रीब्यूशन किसी बॉडी में एक जैसा है, एक समान है, तो उसको हम क्या बोलते हैं, Continuous charge distribution. Distribution का मतलब हो गया वितरण। तो अगर एक समान बटे हुए हैं charge पूरी बॉडी पर, तो उसको हम क्या बोलेंगे, Continuous charge distribution बोलेंगे। अगर इसकी डेफिनेशन अगर आपको देखनी है तो कह सकते हैं any charge which covers a space with dimensions much less than its distance away from the observation point can be considered a point charge. So a system of closely space, spaced charge is said to be, uh, said to form a continuous charge distribution. It is useful to consider to den-, uh, the density of the charge distribution as we do for a density of solid, liquid and gases. जैसे हमारे पास एक बॉडी है, सपोज ये एक रेक्टेंगुलर शेप में कोई बॉडी मेरे पास एक प्लेट है, तो इस प्लेट का क्या होता है, अपना एरिया होता है। तो इस एरिया में charge का डिस्ट्रीब्यूशन अगर एक समान है तो हम यहाँ पे कह सकते हैं कि इसकी charge डेंसिटी जो होगी वो क्यू अपॉन ए होगी, क्योंकि पर यूनिट एरिया पर जो charge है वो कितना है, क्यू है। तो इसको हम क्या बोलते हैं, सरफेस charge डेंसिटी। तो इस तरीके से हमने charge डेंसिटी को, charge distribution को तीन टाइप से डिवाइड कर लिया। यानी कि पहला टाइप हमने लिखा लाइन और लीनियर charge डेंसिटी। लाइन का मतलब हो गया एक सिंपल वायर है जिसकी लेंथ है, उसका कोई एरिया नहीं है, ठीक है। लेंथ अगर ले रहे हैं, लेंथ में charge का डिस्ट्रीब्यूशन देख रहे हैं तो उसको हम बोलते हैं लीनियर charge डेंसिटी और इसको रिप्रेजेंट करते हैं लैम्डा से। तो if the charge is distributed over the straight line over the, uh, circumference of a circle और over the edge of the cuboid etc, then the distribution is called the linear charge distribution. अगर हम किसी एक charge का डिस्ट्रीब्यूशन उसकी स्ट्रेट लाइन के अलोंग देख रहे हैं तो उसको हम क्या बोलते हैं, लीनियर charge distribution कहते हैं। और लीनियर charge distribution को लैम्डा से रिप्रेजेंट करते हैं और इसका जो फॉर्मूला होगा वो क्या होगा, क्यू अपॉन एल, क्योंकि हम पर यूनिट लेंथ पर देख रहे हैं तो charge पर यूनिट लेंथ, तो हम यहाँ पे लिख लेंगे this is charge per unit length. Okay, तो ये क्या है, charge पर यूनिट लेंथ है। तो आप इसको नोट कर लीजिएगा। Charge पर यूनिट लेंथ का मतलब हो गया कि अगर हम इसकी यूनिट की बात करेंगे तो वो हो जाएगा कुलम। Charge की यूनिट क्या होती है, कुलम। पर यूनिट लेंथ का मतलब हो गया लेंथ की यूनिट क्या होती है, मीटर, कुलम पर मीटर। तो इसकी यूनिट क्या हो जाएगी, कुलम पर मीटर। तो लैम्डा की यूनिट क्या हो गई, कुलम पर मीटर। ओके, तो टोटल charge जो होगा लाइन, आ, लाइन पर, यानी कि क्यू की जो वैल्यू अगर हम निकालेंगे तो इंटीग्रेशन कर देंगे, linear integration lambda D L, इसको बोलते हैं लीनियर इंटीग्रेशन, एल लगा हुआ है इंटीग्रेशन के साथ में, तो ये लीनियर इंटीग्रेशन हो गया, तो ये हो जाएगा लैम्डा डी एल। तो डी एल क्या है यहाँ पे, ये जो पूरी एक लाइन है जिसपे पॉजिटिव charge है, तो इतना जो पार्ट हमने लिया है ये डी एल है और इस पर charge हमने ले लिया डी क्यू। ओके, तो इस डी क्यू की वैल्यू जो होगी वो कितनी होगी, ये होगी लैम्डा डी एल, और यहाँ से इंटीग्रेशन करेंगे तो D Q is equal to Q हो जाएगा and which is equal to integration of lambda D L, linear integration. Okay, तो ये आप ध्यान रखेंगे, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि इससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस आते हैं, entrance exam में भी पूछे जाते हैं, अगर आप board का एग्जाम देने जा रहे हैं तो वहाँ पे भी क्वेश्चन आ सकते हैं, संभावना है।
नेक्स्ट देखते हैं लीनियर charge distribution के साथ में मैंने बताया था surface charge distribution. Surface charge distribution का मतलब होता है कि अगर charge जो है पूरी सरफेस पर एक समान रूप से बटा हुआ है या वितरित है, डिस्ट्रीब्यूटेड है, तो वो क्या हो जाएगा, सरफेस charge distribution हो जाएगा। सरफेस charge डेंसिटी क्या होती है कि if the charge is distributed over the surface area then the distribution is called the surface charge distribution, and इसको रिप्रेजेंट करते हैं सिग्मा से Q upon S, S for surface area. And अगर हम एक सरफेस ले रहे हैं उसमें एक यूनिट, एक छोटा सा पार्ट हमने ले लिया एरिया का, जिसको हमने डी एस से रिप्रेजेंट किया, तो डी एस पर जो charge है वो कितना है, डी क्यू है, या sigma is equal to D, D Q over D S. Okay, तो यहाँ से डी क्यू की वैल्यू निकाल लोगे तो कितना हो जाएगा, सिग्मा डी एस। इसको इंटीग्रेट कर दो तो यहाँ से क्यू की वैल्यू निकल जाएगी। सरफेस, इसको क्या बोलते हैं, एरियल इंटीग्रेशन, ठीक है, या सरफेस इंटीग्रल। तो सरफेस इंटीग्रल यहाँ पे हम यूज करेंगे और ये हो जाएगा सिग्मा डी एस के इक्वल। नेक्स्ट आता है वॉल्यूम charge distribution. नाम से पता चल रहा है कि अगर charge का डिस्ट्रीब्यूशन पूरे के पूरे वॉल्यूम पर है तो इस प्रकार के डिस्ट्रीब्यूशन को हम क्या कहते हैं, वॉल्यूम charge distribution कहते हैं, एंड रिप्रेजेंटेड बाय रो। तो रो से हम इसको रिप्रेजेंट करेंगे क्यू अपॉन, यहाँ पे हम वी लिख सकते हैं, Q upon V, and rho is equal to Q upon D Q over D V. तो ये हो जाएगा Q is equal to volume integral, volume integral rho D V. तो ये इसका क्या हो गया, वॉल्यूम charge distribution हो गया। तो इस तरीके से हमने क्या क्या देखा इस पूरे लेक्चर में, एक बार मैं आपको रिमाइंड करवा देता हूँ। हमने यहाँ पे देखा था एक तो फ्रिक्शनल electricity क्या होती है, सबसे पहले हमने बात किसकी करी थी, फ्रिक्शनल electricity की करी थी। उसके बाद हमने प्रॉपर्टीज देखी थी इलेक्ट्रिक charge की, उसके बाद कूलम्ब्स लॉ देखा था, कूलम्ब्स लॉ के साथ में फिर हमने आ, उसकी वेक्टर फॉर्म देखी थी। वेक्टर फॉर्म क्या होती है, देखो अगर हम कूलम्ब्स लॉ की वेक्टर फॉर्म देखेंगे तो हम किस तरीके से रिप्रेजेंट करेंगे कूलम्ब्स लॉ की, एफ इज इक्वल टू कितना होता है, K Q one Q two upon R square. तो हम इसको अगर वेक्टर फॉर्म में देखेंगे तो हम इसको लिख सकते हैं F vector is equal to K Q one Q two upon R cube and R cap. Okay, तो इस तरीके से हम इसको रिप्रेजेंट कर सकते हैं इन वेक्टर फॉर्म। तो हमने वेक्टर फॉर्म देखी इसमें, और इसी के साथ में यूनिट charge क्या होते हैं, unit charge and relativity, relative permittivity and dielectric constant, इसके साथ continuous charge distribution, linear charge, surface charge and volume charge distribution. तो ये हमने सभी इस लेक्चर में कवर कर लिया। नेक्स्ट लेक्चर में हम इलेक्ट्रिक फील्ड को कवर करेंगे और उसके साथ में उसकी प्रॉपर्टीज़ क्या क्या हैं ये सब हम नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए अपना बहुत ध्यान रखिएगा। Bye bye, thank you.